Hello friends, welcome to Studium Legis. आप सभी लोग का मेरे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि Aibe18 का एग्ज़ाम हो चुका है और उसके आंसर की भी रिलीज हो चुके हैं। तो दोस्तों, जो आंसर की रिलीज हुआ है उसमें बहुत सारे जो ऑप्शंस हैं जो आंसर की में दिया गया है वो गलत है, और जो question paper Aibe18 का बना था उसमें भी कुछ क्वेश्चन जो हैं वो गलत हैं। तो बहुत सारे बच्चे क्वेश्चन, उस क्वेश्चन का ऑब्जेक्शन राइज करना चाहते हैं, तो उसका फुल प्रोसेस क्या है तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए हम आपको फुल प्रोसेस बताते हैं कैसे आपको ऑब्जेक्शन करना है। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं क्रोम पे आ, आ गया हूँ। तो क्रोम को हम ओपन करेंगे कि हम गूगल पे आ गए हैं। यहाँ पे हम लिखेंगे all india bar examination. तो दोस्तों, मैंने यहाँ पे all india bar examination मैंने लिख लिया है। अब मैं सर्च करूँगा। सर्च करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं लिंक आया है all india bar examination. आप यहाँ पे टच करेंगे। टच करने के बाद आप सबसे पहले डेस्कटॉप मोड में कर लीजिएगा। यहाँ पे साइड में कॉर्नर पे टच करके यहाँ पे डेस्कटॉप साइट लिखा है, आप ऐसे कर लीजिए, टिक कर लीजिए। फिर यहाँ पे देखिए ये जो पहला है click here to raise your objection, तो आप यहाँ पे टच करिएगा। यहाँ पे टच करने के बाद यहाँ पे देखिए इंटर रोल नंबर, यहाँ पे अपना जो Aibe18 का जो एडमिट कार्ड है उसमें आपका रोल नंबर होगा, आप यहाँ पे रोल नंबर डाल दीजिएगा। और इंटर डेट ऑफ बर्थ और अपना डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिएगा। यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है डेट ऑफ बर्थ कैसे डालना है, तो यहाँ पे देख लीजिए डेट ऑफ बर्थ ऐसे डा-, डालना है, डेट, मंथ और ईयर सब एक ही में, स्पेस नहीं होगा, सब ऐसे ही डालिएगा। तो चलिए मैं अपना डालता हूँ और आप लोग को मैं दिखाता हूँ कि क्वेश्चन कैसे, ऑब्जेक्शन कैसे राइज करना है। यहाँ आप देख सकते हैं कुछ इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, तो kindly read the following instruction carefully before submitting objection. तो ये सभी आप पढ़ लीजिएगा, ज़रूरी अगर आपको लगता है तो आप पढ़ लीजिएगा। और फिर पढ़ने के बाद यहाँ पे प्रोसीड कर दीजिएगा। प्रोसीड करने के बाद यहाँ पे Aibe18 का सारे क्वेश्चन आ जाएंगे। यहाँ पे सबसे आप सबसे पहले यहाँ गौर करिएगा, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन जो दिया हुआ है इसका सेट, <clears throat> सेट ए का क्वेश्चन 1 है, सेट बी का क्वेश्चन, अ, 79 है, सेट सी का क्वेश्चन 53 है, सेट डी का क्वेश्चन 25 है। तो यहाँ पे पहले बता दिया है, तो क्वेश्चन को अच्छी तरीके से आप पहले पढ़ लीजिएगा। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे पूरे क्वेश्चन पे ऑब्जेक्शन करने के बाद यहाँ पे जो ग्रीन कलर का लिखा हुआ है व्यू ऑब्जेक्शन समरी, यहाँ पे टच करने के बाद जितना भी क्वेश्चन पे आप ऑब्जेक्शन किए रहेंगे वो यहाँ से नज़र आएगा, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मुझे, मुझे ऑब्जेक्शन करना है, यहाँ पे एक क्वेश्चन है, Which of the following offence may be tried summary as per the code of criminal procedure 1973। ये क्वेश्चन मुझे खोजना है, अभी इसमें ढूंढना है, तो मैं उस क्वेश्चन को ढूंढ रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं पॉइंट ट्वेंटी फाइव पे ये क्वेश्चन दिया हुआ है जो मैं क्वेश्चन ढूंढ रहा था, which of the following offence may be tried summarily as per the code of criminal procedure 1973। तो इस क्वेश्चन पे मुझे ऑब्जेक्शन करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं साइड में लिखा है राइज भी ऑब्जेक्शन, तो मुझे यहाँ टच करना है ऐसे। फिर वहाँ पे टच करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ फॉर्म टाइप का कुछ ये पेज खुला हुआ है, तो इसे हमें भरना है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए लिखा है सेलेक्ट ऑप्शन टाइप, तो यहाँ पे जो सेलेक्ट ऑप्शन टाइप है इसे मैं टच करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे पहला क्या लिखा है, औपबंधिक उत्तर कुंजी में दिया गया प्रश्न का उत्तर गलत है, यानी कि जो आंसर की यानी कि जो आंसर की रिलीज हुआ है उसमें जो ऑप्शन दिया गया है वो गलत है, तो आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। और दूसरा पे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है क्वेश्चन इज इनकरेक्ट, अगर क्वेश्चन सही नहीं है, प्रश्न गलत है, तो आप इसे सेलेक्ट करिएगा। यहाँ पे देखिए तीसरा क्या लिखा हुआ है, प्रश्न के सारे विकल्प गलत हैं, यानी कि जो भी ऑप्शन दिए गए हैं क्वेश्चन के उसके जो विकल्प हैं, जो भी ऑप्शन दिए गए हैं वो गलत हैं, तो आप इसे सेलेक्ट करिएगा। और यहाँ पे देखिए चौथे नंबर पे प्रश्न के एक से अधिक उत्तर सही हैं, यानी कि एक से अधिक जो उत्तर हैं वो सही हैं, तो आप इसे सेलेक्ट करिएगा। तो मैं तो यही करूँगा कि उस क्वेश्चन में यही हुआ है, प्रश्न, प्रश्न के एक से अधिक उत्तर सही हैं, तो मैं यही सेलेक्ट करूँगा। और यहाँ पे देखिए पांचवा क्या दिखा है, क्या लिखा हुआ है, question is out of syllabus, अगर आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन पूछा गया है तो आप इसे भी सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अदर का ऑप्शन दिया गया है, अदर भी कर सकते हैं। तो मैं यही करूँगा, प्रश्न के एक से अधिक उत्तर सही हैं, तो मैं यही टच करूँगा। जो क्वेश्चन है वो तो सही है, लेकिन जो ऑप्शन दिया गया है वो एक से अधिक ऑप्शन जो है वो इस क्वेश्चन में सही है, तो मैं यही टच करूँगा। सेलेक्ट कर लिया। तो यहाँ पे देखिए लिखा है please enter reason for objection, आप ऑब्जेक्शन क्यों कर रहे हैं इस क्वेश्चन पे, आप ऑब्जेक्शन क्यों कर रहे हैं यहाँ पे लिखना है। और 500 कैरेक्टर होना चाहिए, 500 कैरेक्टर्स में आपको यहाँ पे लिखना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं रीज़न दे दिया कि यहाँ पे तीन ऑप्शन क्यों सही है। तो यहाँ पे देख सकते हैं चैप्टर इक्कीस C R P C section sixty power to, power to try summarily. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हो गया, तो सारा ये मैं रीज़न दे दिया हूँ। अब यहाँ पे देखिए सेलेक्ट रेफरेंस, सेलेक्ट रेफरेंस का ऑप्शन है, मैं तो इसे टच करता हूँ। तो क्या चीज़ है, बुक है, न्यूज़पेपर है, मैगजीन है, ऑथेंटिक और ऑब्लिक ऑफिशियल वेबसाइट लिंक है। तो यहाँ पे मैं बुक का डाला हूँ, तो यहाँ पे बुक, बुक वाला ऑप्शन मैं सेलेक्ट करूँगा। अब यहाँ पे बुक का टाइटल हम डालेंगे, तो क्या है बुक का टाइटल यहाँ पे the code of criminal procedure bare act, bracket में मैं बेयर एक्ट लिख दूंगा, तो मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ द कोड ऑफ, इसको कैपिटल लेटर में मैं कर दे रहा हूँ, the code of criminal प्रोसीजर, प्रोसीजर हो गया। अब ब्रैकेट में मैं बेयर एक्ट लिख दे रहा हूँ। इसका ऑथर कौन है, तो ऑथर नेम भी मैं डाल दे रहा हूँ यहाँ पे। ऑथर नेम मैं यहाँ पे डाल दे रहा हूँ doctor doctor N V N V Paranjape, Paranjape, doctor N V Paranjape and Batuk Lal. इसका एडिशन कौन है, तो 2021, 2021 में ये बुक प्रकाशित हुआ था। अब reference page number, page number कौन सा है, तो पेज नंबर बुक में कहाँ पे है, पेज नंबर कहाँ पे ये सेक्शन दिया हुआ है, पेज नंबर आपको डालना है। तो 114 पेज नंबर मैं डाल दिया हूँ। अब यहाँ पे मैं सेव कर दे रहा हूँ इसे। तो आप देख सकते हैं सेव करने के बाद ऑब्जेक्शन राइज हो चुका है। यहाँ पे साइड में लिख देता है ऑब्जेक्शन राइज। और यहाँ पे देख सकते हैं जिस, जिस पॉइंट पे आप, जिस क्वेश्चन पे आप ऑब्जेक्शन राइज करेंगे वहाँ पे फ्लैग लग जाएगा ऐसे इस तरह का। तो ये ऑब्जेक्शन राइज हो चुका है।
लास्ट में आप आके भी ऑब्जेक्शन समरी देख सकते हैं।
तो फुल प्रोसेस यही है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा है आप कमेंट में ज़रूर बताएं। इससे अगर आपको हेल्प मिला हो तो ज़रूर आप मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।